हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का VIGYAN VRIKSH के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं organic chemistry का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है alcohol. अब देखिए भाई, अब जब बेसिक हाइड्रोकार्बन्स की बात करते हैं, बेसिक ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की बात करते हैं, तो वो होते हैं आपके कार्बन एंड हाइड्रोजन के स्कैफोल्ड, जिन्हें हाइड्रोकार्बन बोला जाता है। कार्बन हाइड्रोजन के जो आपके स्कैफोल्ड होते हैं, कार्बन हाइड्रोजन के जो आपके स्कैफोल्ड होते थे ना, कार्बन हाइड्रोजन और समथिंग यहाँ पे एन, और यहाँ पे भी कुछ इनका फॉर्मूला कुछ इस तरीके से भी होता है, सी एन एच एम और होल एक्स, कुछ इस तरीके से जब ये होते हैं तो इन्हें क्या बोला जाता है जी, हाइड्रोकार्बन बोला जाता है। हाइड्रोकार्बन में आपके सिर्फ क्या होते हैं, आई कार्बन एटम और हाइड्रोजन एटम दोनों वहां पे प्रेजेंट रहेंगे। इसके अलावा यहाँ पे कोई भी एटम, कोई भी एटम क्या नहीं होता, प्रेजेंट होता है। जब आप यहाँ पे से करते हो, इन्हें क्या बोला जाता है, हाइड्रोकार्बन। अब देखो भाई, हाइड्रोकार्बन अगेन हम मेनली तीन हाइड्रोकार्बन, अब देखो हाइड्रोकार्बन को फर्दर क्या करते हैं भाई, थ्री कैटेगरीज, कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। अपने क्या होते हैं, पहले तो फर्दर टू कैटेगरीज में आप डिवाइड करोगे, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। सैचुरेटेड में आपके अल्केन्स को स्टडी किया जाता है और अनसैचुरेटेड में आपके जो साइक्लिक कंपाउंड्स हैं मेनली, जैसे कि आपका साइक्लोप्रोपेन हो गया, या आप अनसैचुरेटेड में अल्काइंस और अल्केन्स को यहाँ पे स्टडी करते हो भाई। अल्काइंस या अल्केन्स को आप मेन, अल्काइंस या अल्कीन्स को आप यहाँ पे अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स में, अनसैचुरेटेड हाइड्रो, हाइड्रोकार्बन्स में स्टडी करते हो। अब देखो भाई, जब आप इन हाइड्रोकार्बन से ना, हाइड्रोकार्बन से यहाँ पे एक एच को, एक एच को हटा के इसे रिप्लेस कर देते हो किससे, एक OH से रिप्लेस कर देते हो, तो आपका कुछ फॉर्मूला कुछ इस तरीके से यहाँ पे चेंज हो जाएगा, C N H M minus N M minus one, और यहाँ पे आप एक ओ एच कुछ इस तरीके से ऐड कर दोगे भाई, और होल एक्स। तो इन्हें क्या बोला जाता है आपका, alcohol बोला जाता है। अब देखो अल्कोहल्स क्या होते हैं ना, जहां पे आपने एक एच को रिप्लेस करके, या एक, ये मोर देन वन भी हो सकते हैं, अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन alcohol फंक्शनैलिटी क्या है, यहाँ पे आप एक एच को रिप्लेस करके वहां पे उसे किससे रिप्लेस कर रहे हो भाई, ओ एच से रिप्लेस कर रहे हो। तो ये होती है आपकी alcohol फंक्शनैलिटी। अभी मैं आपको अल्कोहल्स और फिनॉल्स के बीच का डिफरेंस भी एक्सप्लेन करूंगा कि किन्हें आप alcohol बोलोगे और किन्हें आप फिनॉल बोलने वाले हो, ठीक है। लेकिन उससे पहले क्या है, एक क्लासिफिकेशन, यहाँ पे जो क्लासिफिकेशन होता है अल्कोहल्स का, उनको देख लेते हैं भाई। अब देखो भाई, यहाँ पे कोई रिजिड क्लासिफिकेशन होता नहीं है, तो हम डिफरेंट डिफरेंट बेसिस पे क्या करेंगे, क्लासीफाई करके आपके अल्कोहल्स को मैं आपके सामने लाने वाला हूं। अब देखो, जब भी मैंने क्या बोला कि हाइड्रोकार्बन का कोई भी आप क्या करते हो, एच रिप्लेस करते हो ओ एच से, उन्हें क्या बोला जाता है आपका, alcohol बोला जाता है। अब देखो जी, आपने यहाँ पे क्या लिया, कुछ इस तरीके का आपने यहाँ पे स्कैफोल्ड लिया था, ठीक है, कुछ इस तरीके का आपने यहाँ पे क्या लिया जी, स्कैफोल्ड लिया, जहाँ पे चार कार्बन का आपने स्कैफोल्ड लिया था। अगर मैं मान लूं यहाँ पे सी एच थ्री, इस पे पक्का ही दो एच रहे होंगे, इस पे भी दो एच रहे होंगे और इस पे क्या रहे होंगे जी, तीन एच रहे होंगे। अगेन टर्मिनल कार्बन पे यहाँ पे तीन हाइड्रोजन मिथाइल ग्रुप रहा होगा। अगर आप इस मिथाइल ग्रुप में से यहाँ पे क्या करते हो जी, कुछ इस तरीके से एक एच को रिप्लेस करके एक ओ एच लगा देते हो, तो इन्हें क्या बोला जाता है, मोनो Alcohol या मोनोहाइड्रिक Alcohol बोला जाता है। देखो जी, इन्हें क्या बोला जाता है, मोनोहाइड्रिक Alcohol बोला जाएगा, मोनोहाइड्रिक, ओके, मोनोहाइड्रिक Alcohol इस तरीके से। अगर देखो भाई आप यहीं पे क्या करते हो ना, यहीं पे क्या करते हो, देखो इस सेकंड पोजीशन का C H three, C H two और यहाँ पे क्या लगाया आपने सी एच, और यहाँ पे क्या लगा दिया ओ एच लगा दिया, और यहाँ पे अगेन सी एच थ्री। अगर आप यहाँ पे सी एच थ्री करते हो ना तो देखो भाई यहाँ पे भी अगेन कैसा है आपका, एक ही ओ एच है, तो ये भी कैसा हो जाएगा आपका, मोनोहाइड्रिक Alcohol हो जाएगा। कैसा हो जाएगा जी, मोनोहाइड्रिक Alcohol हो जाएगा, मोनोहाइड्रिक Alcohol हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दोनों में क्या है आपका, एक ही ओ एच है। तो यहाँ पे हम किसके बेसिस पे क्लासीफाई कर रहे हैं कि वहां पे आपके नंबर ऑफ ओ एच ग्रुप कितने हैं। अब देखो अगर आप यहीं पे क्या करोगे ना इन्हें, देखो इस सी एच टू ओ एच का, देखो यहाँ पे यार सी एच और एक एच को रिप्लेस कर दो ओ एच से। अब देखो आपके कितने Alcohol यहाँ पे आ गए, कितने ओ एच ग्रुप इस कंपाउंड में आ गए, यहाँ पे आपके दो ओ एच ग्रुप इस कंपाउंड में आ गए। इसका मतलब ये कैसा है आपका, डाईहाइड्रिक Alcohol कहलाएगा। और इसी तरीके से अगर आप यहाँ पे क्या करो, देखो अगर आप यहाँ पे क्या कर सकते हो भाई, इस मिथाइल ग्रुप से इधर क्या कर लो, यहाँ पे अलग कर लो कुछ इस तरीके से, यहाँ पे आपने C H two O H generate किया तो ये क्या हो गया आपका, डाईहाइड्रिक हो गया। या आप क्या कर सकते हो यहाँ पे ये वन टू हो गया, और अगर आप यहाँ पे का सी एच टू हटाते हो और इसको रिप्लेस करते हो ओ एच से, ये भी क्या है जी, एक डाईहाइड्रिक Alcohol है। लेकिन, लेकिन एक चीज याद रखनी है कि अगर आप यहाँ पे कुछ इस तरीके का लेते हो C H, C H two, C H two और सी एच थ्री, आप अगर यहाँ पे एक ही सेंटर पे दो एच को रिप्लेस करके इस तरीके से दो ओ एच लगा देते हो ना, तो इन्हें आप डाईहाइड्रिक Alcohol कभी भी नहीं बोलोगे भाई, क्योंकि ये जो कंपाउंड होते हैं ना ये काफी अनस्टेबल होते हैं। और यहाँ पे से क्या करते हैं जी, यहाँ पे से क्या करेंगे, ये वाटर मॉलिक्यूल को क्या करते हैं, वाटर मॉलिक्यूल को रिलीज करके, वाटर मॉलिक्यूल को रिलीज कर देते हैं और एक नई फंक्शनैलिटी क्या करते हैं, जनरेट करते हैं। और वो नई फंक्शनैलिटी कुछ इस तरीके की होती है सी एच ओ। तो आपको यहाँ पे क्या जनरेट होता हुआ दिख रहा है जी, एक कार्बोनिल कंपाउंड यहाँ पे जनरेट होता हुआ दिखेगा, कार्बोनिल कंपाउंड जनरेट होता हुआ दिखेगा। तो इन्हें आप क्या बोलोगे, इन्हें डाईहाइड्रिक Alcohol ना बोल के ये किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं आपके, एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो देखो डाईहाइड्रिक Alcohol जब मैंने बोला ना आपसे, वहां पे आप क्या कर रहे हो, डिफरेंट कार्बन के, देखो डिफरेंट कार्बन के आपने क्या किया, एच रिप्लेस करके क्या बनाया, ओ एच, ओ एच से रिप्लेस किया वहां पे हाइड्रोजन को। लेकिन अगर आप यहाँ पे एक ही कार्बन के क्या करोगे भाई, एक ही कार्बन के अगर H रिप्लेस कर दोगे ना तो वो आप मोनोहाइड्रिक Alcohol के रूप में उन्हें आइसोलेट नहीं कर सकते, इसलिए इन्हें मोनो, इन्हें डाईहाइड्रिक Alcohol आप यहाँ पे नहीं, नहीं बोल सकते भाई। आप इन्हें डाईहाइड्रिक Alcohol के रूप में यहाँ पे आइसोलेट नहीं कर सकते, क्योंकि ये कंपाउंड क्या होते हैं, ये अनस्टेबल कंपाउंड होते हैं, अनस्टेबल कंपाउंड होते हैं। ओके, अनस्टेबल कंपाउंड होने की वजह से यहाँ पे क्या होता है आपका वाटर मॉलिक्यूल क्या होता है भाई, एलिमिनेट हो जाता है और आपको यहाँ पे एल्डिहाइड जनरेट होता हुआ नजर आता है। ओके, तो ये था आपका मोनोहाइड्रिक, डाईहाइड्रिक और ट्राईहाइड्रिक। ट्राईहाइड्रिक में क्या करोगे जी आप, ट्राईहाइड्रिक में यहाँ पे का एक एच हटा के आप क्या लगा दोगे, ओ एच यहाँ पे ऐड कर दोगे, तो ये क्या हो गया आपका ट्राईहाइड्रिक Alcohol हो गया। अब देखो आप एक ही सेंटर पे इस तरीके से जब एक आपका कार्बन सेंटर दो Alcohol को यहाँ पे एडजस्ट नहीं कर पा रहा, तो क्या ये तीन Alcohol सेंटर्स को यहाँ पे एडजस्ट कर पाएगा क्या? कभी नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे अगेन क्या होगा आपका, इस तरीके से OH निकलेगा, मतलब सॉरी H2O निकलेगा, यहाँ पे माइनस एच टू ओ हो जाएगा। इधर मैं आर ग्रुप लगा देता हूँ, कोई भी अल्काइल ग्रुप, तो यहाँ पे आपको क्या जनरेट होता हुआ नजर आ रहा है, देखो भाई ये तो क्या हो जाएगा कार्बोनिल में कन्वर्ट हो गया, और एक यहाँ पे क्या रह गया, OH रह गया। तो ये जो ट्राईहाइड्रिक, जब आप एक सेंटर से ट्राईहाइड्रिक Alcohol जनरेट करने की कोशिश करोगे ना, तो वहां पे आपको क्या जनरेट होता हुआ दिखेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड जनरेट होता हुआ दिखेगा, ना कि ट्राईहाइड्रिक Alcohol. और इसी तरीके से जब आपने डाईहाइड्रिक दो Alcohol, दो OH ग्रुप, डाईहाइड्रोक्साइड एंड एक कार्बन पे क्या किए थे जी, अटैच किए थे, तो वहां पे आपको डाईहाइड्रिक Alcohol नहीं मिला था, वहां पे क्या मिला था आपको, करस्पॉन्डिंग कार्बोनिल कंपाउंड आपको वहां पे ऑब्टेन हुआ था। ओके, तो ये तो बात थी नंबर ऑफ OH ग्रुप के बेसिस पे, वहां पे कितने हाइड्रो OH ग्रुप आपने लगाए हुए हैं, कितना हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगाए हुए हैं डिफरेंट कार्बन पे, उसके बेसिस पे क्या बोलोगे आप, ये मोनोहाइड्रिक है, ये डाईहाइड्रिक है, ये ट्राईहाइड्रिक है, और उसके बाद आप टेट्राहाइड्रिक या आप क्या बोल सकते हो, पॉलीहाइड्रिक कंपाउंड बोल सकते हो। अगर मैं इसका आपको एक फैंटेस्टिक एग्जांपल दूं ना, आपका ग्लूकोज होता है, देखो भाई ग्लूकोज का स्ट्रक्चर आपको किस तरीके से मिलता है, देखो ग्लूकोज का स्ट्रक्चर, देखो भाई ग्लूकोज का स्ट्रक्चर होता है सी एच ओ, और यहां पे क्या होता है जी, C H two O H होता है। अब देखो अगर मैं डी ग्लूकोज की बात करूं तो O H, O H, O H और एक ओ एच, तो ग्लूकोज क्या होता है जी, हेक्सोज होता है। यहाँ पे कितने कार्बन होते हैं, छह कार्बन होते हैं। हेक्स मतलब क्या है, यहाँ पे सिक्स कार्बन को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए इसे क्या बोला जाता है, हेक्स, हेक्सोज बोला जाता है, हेक्स एल्डोज, ठीक है। अब देखो जी यहाँ पे कितने कार्बन आपके, one two three four five six, और छह में से देखो कितने ओ एच है, one two three four five, तो ये कितना, इसमें कितने OH ग्रुप आ गए, ये पेंटाहाइड्रिक Alcohol हो गया। और पेंटाहाइड्रिक बोलने से बढ़िया इन्हें क्या बोला जाता है जी, पॉलीहाइड्रिक अल्कोहल्स बोल दिया जाता है, पॉलीहाइड्रिक Alcohol बोलेंगे इन्हें। ओके, तो यहाँ पे देखो पांच आपके क्या आ गए, यहाँ पे OH आ गए, तो इनको आप क्या बोलोगे, पेंटाहाइड्रिक Alcohol या पॉलीहाइड्रिक Alcohol भी बोल सकते हो। ओके, अब आप समझ गए होंगे कि कैसे हम नंबर ऑफ OH के बेसिस पे यहाँ पे डिसाइड करते हैं भाई।
आपके सारे के सारे OH आए, OH ग्रुप जो है वो कहाँ पे होने चाहिए, डिफरेंट कार्बन पे होने चाहिए, डिफरेंट कार्बन पे होने चाहिए, डिफरेंट कार्बन सेंटर्स पे। ओके, तब आप क्या बोलोगे ना, डाईहाइड्रिक या ट्राईहाइड्रिक Alcohol या पॉलीहाइड्रिक Alcohol यहाँ पे बोलोगे। तो ये तो हमने क्लासीफाई कर दिया नंबर ऑफ OH, OH ग्रुप्स के बेसिस पे। अब देखो हमें जो यहाँ पे पहले स्टडी करना है ना, हमें यहाँ पे स्टडी करना है भाई जो मोनोहाइड्रिक आपके Alcohol होते हैं, जहां पे सिर्फ एक ग्रुप आपका लगा रहता है OH, बाकी क्या हो यहाँ पे C N H M minus N हो, उससे हमें फर्क नहीं पड़ता। लेकिन यहाँ पे क्या हो आपका एक हाइड्रोजन को रिप्लेस किया हुआ आपके एक OH ग्रुप ने। अब हम क्या करेंगे, मोनोहाइड्रिक अल्कोहल्स की यहाँ से स्टडी करने वाले हैं। ओके, मोनोहाइड्रिक अल्कोहल्स की। अब देखो मोनोहाइड्रिक अल्कोहल्स को आप फर्दर किसमें कैटेगराइज कर सकते हो, एलिफेटिक Alcohol. एलिफेटिक Alcohol बोले तो जैसे कि आपने क्या ले लिया यहाँ पे C S three O H ले लिया, या आपने क्या ले, ले लिया यहाँ पे C H two, C H two, C S three O H, ठीक है। या आपने क्या ले लिया यहाँ पे कुछ इस तरीके से साइक्लोहेक्सेनॉल ले लिया, साइक्लोहेक्सेनॉल ले लिया। और देखो ये अभी मैं आपको क्या बता रहा हूँ, मोनोहाइड्रिक अल्कोहल्स की कहानी बता रहा हूँ। मोनोहाइड्रिक अल्कोहल्स को आपने कर, फिर फर्दर किसमें डिवाइड किया, यहाँ पे एलिफेटिक Alcohol और एरोमेटिक Alcohol. अब देखो एरोमेटिक Alcohol किसको बोलेंगे ना, देखो यहाँ पे क्या होगा जी आपका एक फिनाइल या कोई भी एरोमेटिक रिंग लगी होगी, और अगर आप इस पे डायरेक्ट OH ग्रुप ऐड कर दोगे और इसे एरोमेटिक Alcohol बोलने जाओगे ना तो आपका आंसर गलत हो जाएगा जी, क्योंकि इनको एरोमेटिक Alcohol ना बोल के इनको क्या बोला जाता है, इनको बोला जाता है फिनॉल्स। ये चीज आपको पता होनी चाहिए, फिनॉल्स। तो अब, अब आप बोलोगे कि ये क्लासिफिकेशन कैसा किया कि आपने एरोमेटिक Alcohol यहां पे बोल दिया। तो देखो एरोमेटिक Alcohol क्या होंगे ना, उनमें क्या होगा आपका एक एरोमेटिक रिंग तो लगा होगा, लेकिन इसमें डायरेक्ट OH ग्रुप अटैच नहीं होगा। इसके बाद यहाँ पे क्या हो सकता है, एक कार्बन अटैच होकर आपका क्या हो यहाँ पे Alcohol लगाओ, या क्या हो सकता है एक एरोमेटिक रिंग लगी है इस पे आपके C H two, C H two दो कार्बन छोड़ के क्या लगाओ जी यहाँ पे OH ग्रुप लगाओ, तो इन्हें आप क्या बोलोगे, एरोमेटिक Alcohol बोलोगे भाई, एरोमेटिक Alcohol. लेकिन इन्हें क्या बोलोगे आप, इन्हें आप एरोमेटिक Alcohol नहीं बोल सकते, इन्हें क्या बोलोगे आप, फिनॉल बोलोगे। जब भी आपका OH ग्रुप डायरेक्ट किसी एरोमेटिक रिंग से लगाओ ना, उन्हें आप क्या बोलोगे, फिनोलिक, क्या बोलोगे, फिनॉल बोलोगे, फिनोलिक ग्रुप बोलोगे। और जब आपका Alcohol किसी भी नॉन एरोमेटिक सेंटर से जुड़ा हो, लेकिन वो सेंटर क्या है, किसी एरोमेटिक पार्ट या फर्दर वो चेन जाके कहीं एरोमेटिक पार्ट से जुड़ी हो, तो उन्हें आप क्या बोलोगे जी, एरोमेटिक Alcohol बोलोगे। यहां से आप समझ गए होगे, ठीक है। जब आपका H किसी, जब आपने किसी एरोमेटिक रिंग का H रिप्लेस करके उसे OH से लगा दिया, वहां पे आप उन्हें एरोमेटिक Alcohol नहीं बोल सकते, वहां पे आप उन्हें क्या बोलोगे, फिनॉल्स बोलोगे भाई। अब आपको इतना, इतना समझ में आ चुका होगा, ठीक है। तो एरोमेटिक Alcohol क्या थे आपके, उसमें एक एरोमेटिक रिंग होगी जो डायरेक्ट OH से कनेक्ट नहीं होगी, वो वाया सम कार्बन ब्रिज या कार्बन सेंटर्स वहां पे क्या होगी, कनेक्ट होगी OH से, तो इन्हें बोला जाएगा एरोमेटिक Alcohol. ओके, ये आप समझ गए होंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्लासिफिकेशन की ओर को।
तो देखो भाई अब इसी मोनोहाइड्रिक में ना मैं आपको फर्दर क्या कर रहा हूँ, दूसरे टाइप पे। यहाँ पे तो मैंने कैसे बताया कि उस पर किस तरीके के सब्सटीट्यूएंट लगे हुए हैं, कि वहाँ पे एरोमेटिक सब्सटीट्यूएंट लगे हुए OH में या कैसे सब्सटीट्यूएंट लगे हैं, एलिफेटिक सब्सटीट्यूएंट लगे हुए हैं रिंग पे आपके। उसके बेसिस पे हमने यहाँ पे क्या किया था, कैटेगराइज किया था यहाँ पे, या क्लासीफाई किया था Alcohol को टू कैटेगरीज में। लेकिन अब देखो यहाँ पे हम किसके बेसिस पे कर रहे हैं, जिस सेंटर पे, जिस सेंटर पे आपका OH ग्रुप लगा हुआ है उसके कितने हाइड्रोजन। अब देखो जी यहाँ पे क्या हो सकता है, आपके तीन हाइड्रोजन मैक्सिमम पॉसिबल है। ओके, तो इनको क्या बोला जाएगा आपका, जीरो डिग्री Alcohol बोलते हैं। जीरो डिग्री, जीरो डिग्री का मतलब क्या है कि मिनिमम यही पॉसिबल हो सकता है, इससे नीचे आप नहीं जा सकते हो। लेकिन अगर आप इसका एक हाइड्रोजन रिप्लेस कर दो, अगर आप इसका एक हाइड्रोजन रिप्लेस कर दो किसी अल्काइल ग्रुप से, तो यहाँ पे देखो आपका क्या हो जाएगा फॉर्मूला सी एच टू, और इस पे सी पे क्या लग गया होगा एक आर, और इधर क्या लग गया होगा ओ एच। तो जब आप एक हाइड्रोजन को किसी एक अल्काइल ग्रुप से रिप्रेजेंट कर देते हो तो इन्हें क्या बोल दिया जाता है जी, प्राइमरी Alcohol बोल दिया जाता है। अब देखो आप यहाँ पे क्या करते हो, दो हाइड्रोजन को यहाँ से करते हो माइनस करते हो और दो अल्काइल ग्रुप यहाँ पे क्या करते हो जी, ऐड करते हो। अब ये अल्काइल ग्रुप आपके सेम भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं, और आपको कुछ इस तरीके का यहाँ पे स्ट्रक्चर जनरेट होता हुआ दिखे, आर टू एच और यहाँ पे सी। अब देखो यहाँ पे और एक क्या आ जाएगा, ओ एच आ जाएगा। देखो ये कार्बन की अभी भी क्या है, वैलेंसी फोर ही है, कुछ इस तरीके से आर और आर आया हुआ है और ओ एच। तो इस तरीके के Alcohol को जहां पे आपने क्या किया, दो हाइड्रोजन क्या किए, रिप्लेस कर दिए दो अल्काइल ग्रुप से या दो सब्स्टिट्यूएंट से। अगर आप दो हाइड्रोजन ग्रुप को रिप्लेस कर देते हो किसी भी सब्स्टिट्यूएंट से, तो उन्हें क्या बोल दोगे जी, अल्काइल ग्रुप आपका जरूरी जरूरी नहीं है। यहाँ पे अगर आप कोई भी दूसरा सब्स्टिट्यूएंट ले आते हो जैसे कि क्लोरो या फ्लोरो ले आओगे, तो उन केस में भी इन्हें क्या बोल दिया जाएगा, सेकेंडरी Alcohol बोल दिया जाएगा। क्या बोल दिया जाएगा जी, सेकेंडरी Alcohol बोल दिया जाएगा। अब देखो, अब आप समझ ही गए होंगे, अगर आप यहाँ पे क्या कर दोगे, तीन के तीन हाइड्रोजन क्या कर दोगे जी, तीन के तीन हाइड्रोजन हटा दोगे और क्या ऐड कर दोगे यहाँ पे, तीन आप क्या कर दोगे, अल्काइल ग्रुप या कोई भी सब्स्टिट्यूएंट यहाँ पे ऐड करते हो, तो इन्हें क्या बोल दिया जाता है, ये कुछ इस तरीके की यहाँ पे Alcohol आपको जनरेट होती हुई दिखेगी ओ एच। तो यहाँ पे एक भी आपका हाइड्रोजन नहीं है, आपने यहाँ पे तीन के तीन हाइड्रोजन क्या किए हैं, सब्स्टिट्यूएंट से रिप्लेस कर दिए हैं, तो इन्हें क्या बोल दोगे आप, टर्सरी Alcohol बोल दोगे। अब आप समझ गए होंगे कि किस यहाँ पे हम किसके बेसिस पे कर रहे हैं, उस सेंटर के बेसिस पे क्या कर रहे हैं भाई, जिस पे OH कनेक्ट है उसके बेसिस पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे अल्कोहल्स को कैटेगराइज कर रहे हैं। तो देखो अगर मैं आपके सामने यहाँ पे लिखूं C S three O H, तो ये कैसा हो गया आपका, जीरो डिग्री हो गया, जीरो डिग्री यानी कि ये क्या हो गया, प्राइमरी से भी जो मिनिमम पॉसिबल आपका हुआ है। अगर देखो यहाँ पे अगर मैं बोलूं C S three C H two O H. अब देखो जी, यहाँ का एक एच आपने किससे रिप्लेस कर दिया, इस सी एच थ्री से रिप्लेस कर दिया, तो ये कैसा Alcohol हो गया आपका, प्राइमरी Alcohol हो गया। ओके, अब अगर देखो यहाँ पे का एक एच मैं फर्दर रिप्लेस करता हूँ, यहाँ पे सी एच, यहाँ पे ओ एच, और दो मैंने क्या लगा दिया इस पे, मिथाइल लगा दिया। इस आइसोप्रोपाइल Alcohol को आप क्या बोलोगे जी, सेकेंडरी Alcohol बोलोगे। और इस सेंटर को कैसा बोलोगे, ये सेंटर कैसा आपका, सेकेंडरी सेंटर है। अब देखो जी, अगर आप इस थर्ड वाले एच को भी हटा के यहाँ पे मिथाइल ग्रुप लगा दोगे तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे टर्सरी आपका Alcohol यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। तो यहाँ पे नोटिस करने वाली बात ये थी ना कि आप इस सेंटर के बेसिस पे, इस कार्बन के बेसिस पे कितने हाइड्रोजन इस पे अटैच हैं, उसके बेसिस पे क्या करोगे भाई, यहाँ पे क्लासीफाई किया है। तो देखो हम पे कोई प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है कि हम किस तरीके से क्लासीफाई कर रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे बहुत सारे क्लासिफिकेशन हमें स्टडी करने होते हैं। हालांकि ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बस, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि नहीं आप प्राइमरी बोल रहे हो कि ना आप सेकेंडरी बोल रहे हो, क्योंकि जब हम आगे को मूव करते जाएंगे ना तो वहां पे मैं इन टर्म्स का क्या करूंगा, फर्दर यूज करूंगा। तो आपको पता होना चाहिए कि प्राइमरी Alcohol क्या है और सेकेंडरी Alcohol क्या है, या हम किन्हें बोल रहे हैं एरोमेटिक Alcohol किन्हें बोल रहे हैं और किन्हें एलिफेटिक Alcohol बोल रहे हैं, और फिनॉल्स किसे बोल रहे हैं, ये मोर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एरोमेटिक Alcohol और फिनॉल्स में आपको क्या पता होना चाहिए, डिफरेंस पता होना चाहिए। अब देखो जी, यहां पे मैं कुछ nomenclature की बात करता हूं, nomenclature की बात करता हूं तो, तो देखो भाई किस तरीके से यहाँ पे nomenclature किया जाता है। तो nomenclature हम फर्दर क्या करते हैं, अल्कोहल्स का तीन कैटेगरी में आप क्या कर सकते हो जी, nomenclature कर सकते हो तीन कैटेगरी में। पहला तो है कि कॉमन नेम, नेमिंग कर सकते हो आप, दूसरा एक कार्बिनॉल नेमिंग आती है, वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा किस तरीके से आपने कार्बिनॉल्स के बेसिस पे यहाँ पे nomenclature करना है, और थर्ड आपको बताना है कि आईयूपैक नेमिंग आप कैसे करोगे या आईयूपीएसी नेमिंग आप कैसे करोगे, ठीक है। तो देखो भाई कॉमन नेमिंग में अगर मैं आपसे बोलूँ ना, आपका Alcohol का फॉर्मूला अगर कुछ इस तरीके का है तो देखो आपने, मैं सबसे छोटे Alcohol से स्टार्ट करता हूँ जिसे कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। अब आपको पता है कि सबसे छोटे इसको क्या बोला जाता है, इसको, इसका अगर मैं प्रीफिक्स की बात करूं सी एच थ्री के लिए आप क्या प्रीफिक्स यूज करते हो, यहां पे आप यूज करते हो मिथाइल, मिथाइल, ओके। और ये OH क्या रिप्रेजेंट करता है यहाँ पे, ये OH यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है क्या आपका Alcohol फंक्शनैलिटी, Alcohol. तो आपको क्या करना है भाई, इस प्रीफिक्स और इस सफिक्स को क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो इसका कॉमन नेम क्या हो गया, मिथाइल Alcohol. अब देखो जी, अगर मैं यहां पे क्या करूं, C H three C H two O H, ये क्या है आपका इथाइल ग्रुप, और ये क्या है जी आपका Alcohol फंक्शनैलिटी, Alcohol. तो देखो जब आप इन दोनों को ऐड कर दोगे तो क्या बन गया आपका इथाइल Alcohol, इथाइल Alcohol ये क्या हो जाएगा जी, इसका कॉमन नेम हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्या आता है ना, थोड़ा सा डेविएशन आता है। आप देखो, आपको कॉमन नेम भी पता होना चाहिए जो हम प्रीफिक्स यूज करते हैं कॉमन नेमिंग में। तो देखो अगर आप यहाँ पे मैं तीन C H three, C H two और सी एच टू और इसके बाद क्या लगाता हूँ यहाँ पे ओ एच लगाता हूँ, तो आपको पता है कि इस ग्रुप को क्या बोला जाता है, एन प्रोपाइल, क्योंकि तीनों क्या है एक नॉर्मल चेन में जा रहे हैं, कोई ब्रांचिंग नहीं है, तो इसे क्या बोला जाता है, नॉर्मल प्रोपाइल बोला जाता है, यानी कि इसे क्या बोलोगे आप, एन प्रोपाइल। और ये क्या है जी आपका Alcohol, तो इसे आप क्या बोल दोगे, एन प्रोपाइल Alcohol बोल दोगे। क्या बोल दोगे जी, N propyl alcohol, N propyl alcohol. तो ये क्या था, इसका कॉमन नेम था। इसी तरीके से देखिए भाई, यहां पे इसका जो दूसरा आइसोमर एग्जिस्ट कर रहा होगा ना, सी एच, सी एच थ्री, और यहां पे क्या आ गया आपका ओ एच। तो जब आप इस सेकेंड पोजीशन का, जब आप इस लीनियर चेन से टर्मिनल हाइड्रोजन को निकालते हो ना, तो उसे क्या बोला जाता है, नॉर्मल क्या बोला जाता है, एन प्रोपाइल बोला जाएगा। और जब आप सेकेंडरी पोजीशन, सेकेंडरी पोजीशन से यहाँ पे क्या करोगे जी, इस तरीके से निकाल लोगे, तो इसे क्या बोला जाएगा आपका, आइसोप्रोपाइल बोला जाएगा, आइसोप्रोपाइल। अब देखो इसे आप बोलोगे क्या, आइसोप्रोपाइल, फंक्शनैलिटी क्या है यहाँ पे, Alcohol, तो यहाँ पे क्या लगा दोगे आप, Alcohol लगा दोगे। तो इसका टोटल नेम क्या हो गया आपका, आइसोप्रोपाइल Alcohol, जिसे आप रिप्रेजेंट कैसे करोगे, ऊपर हमने क्या लिखा था, एन, हमने नॉर्मल पूरा नहीं लिखा था, तो उसी तरीके से आप यहां पे क्या लिखोगे, आई प्रोपाइल Alcohol लिख दोगे, या आप पूरा भी लिखना चाहो आइसोप्रोपाइल Alcohol, तो वो भी आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, लिख सकते हो, वरना नहीं तो आप इससे भी काम चला सकते हो। अब देखो जी, जो आपका इसके बाद मैं आपको एक एग्जांपल और बताता हूं, उसके बाद क्या करेंगे हम आगे बढ़ेंगे। तो देखो जब आप क्या करते हो, इस तरीके से ब्यूटेन की बात करते हो, यहाँ पे आपका क्या पॉसिबल है, C H two, C H two और यहाँ पे आ गया जी आपका सी एच थ्री। जब आप इस सी एच थ्री का एक एच रिप्लेस करके क्या लगाते हो जी, ओ एच लगाते हो, यानी कि आपने कहां से रिप्लेस किया है, टर्मिनल पोजीशन से यहां से रिप्लेस किया है। तो टर्मिनल पोजीशन से रिप्लेस होने का मतलब क्या है जी, आप इसे क्या बोलोगे, एन ब्यूटाइल, एन ब्यूटाइल बोल दोगे, और एन ब्यूटाइल के साथ यहाँ पे आ जाएगा आपका Alcohol आ जाएगा जी, Alcohol, ठीक है। तो इसे क्या बोल दिया जाएगा, एन ब्यूटाइल Alcohol बोल दिया जाएगा। अगर मैं इसके बाद फर्दर आगे बात करूँ ना, तो आप इस ओ एच को यहां से रिप्लेस करके यहां पे भी तो लगा सकते थे, तो C H three, C H two, C H और सी एच थ्री। तो इस फ्रेगमेंट को क्या बोला जाता है, सेक ब्यूटाइल। क्या बोला जाता है जी, सेक ब्यूटाइल। सेक ब्यूटाइल का मतलब क्या है, ये सेकेंडरी ब्यूटाइल सेंटर है, सेकेंडरी सेंटर है, तो इसलिए आपको यहाँ पे क्या याद रखना है, सेक ब्यूटाइल। लेकिन आइसो यहाँ पे प्रोपाइल के केस में आप इसे सेक प्रोपाइल नहीं बोलोगे, ये यहाँ पे क्या रहती है जी, लिमिटेशन रहती है कॉमन नेमिंग की, कि कॉमन नेमिंग में आपको क्या है, फ्रेगमेंट्स के नेम याद रखने पड़ते हैं, इसलिए हम, हम अभी इसके एडवांस मेथड की ओर को मूव करेंगे। तो इसे आप क्या बोल दोगे, Sec butyl sec butyl alcohol. Okay, sec butyl alcohol आप इसे बोलोगे। इस, अगर इसी की तरह आप यहाँ पे से क्या कर सकते हो, इस मिथाइल ग्रुप को क्या करो, यहाँ पे शिफ्ट कर दो, और इस हाइड्रोजन को क्या करो जी, यहाँ पे शिफ्ट कर दो। तो देखो यहाँ पे आपका किस तरीके का सेंटर जनरेट हो रहा है, सी एच थ्री, और इसे क्या बोलोगे जी आप, ओ एच। तो इसे क्या बोला जाता है यहाँ पे, देखो ये कैसा सेंटर है, ये टर्सरी सेंटर है, तो इसे क्या बोल दिया जाता है, tert butyl, tert butyl alcohol, tert butyl alcohol, alcohol. ठीक है, अब आप समझ गए कि कॉमन नेमिंग में आपको नेम पता होना चाहिए, सफिक्स पता होना चाहिए, और प्रीफिक्स में आप यहाँ पे क्या लगाओगे, सॉरी प्रीफिक्स आपको पता होनी चाहिए कुछ इस तरीके के, और सफिक्स क्या रहेगा यहाँ पे, Alcohol आपका सफिक्स रहेगा। तो इस तरीके से कॉमन नेमिंग की ये क्या है भाई, लिमिटेशन है कि आप सब कुछ यहाँ पे क्या नहीं कर सकते हो, रिटेन नहीं कर सकते हो, इतने सारे नाम होते हैं, क्योंकि अगर मैं इसके बाद कार्बन पे मूव करूंगा ना तो यहाँ पे कितने आपके पॉसिबल थे, यहाँ पे आपके थ्री पॉसिबल होते, तो वहां पे नंबर ऑफ जो सेंटर है फिर से क्या हो जाएंगे जी, बदल जाएंगे, और आपको वहां पे बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा कॉमन नेम आपको याद करने पड़ेंगे। तो वहां पे आपके जैसे यहाँ पे थ्री है तो वहां पे फाइव क्या हो जाएंगे आपके आइसोमर जनरेट होंगे, और उन फाइव आइसोमर पे जो जुड़े हुए अल्काइल ग्रुप होंगे ना आपके, आपको उनकी जो नेमिंग है वो वहां पे याद करनी पड़ेगी। जैसे कि वहां पे नियोपेंटाइल आ जाएगा, उसी तरीके से क्या होगा सेक पेंटाइल आ जाएगा, इस तरीके से वहां पे क्या होता है जी, या नॉर्मल एन पेंटाइल आ जाएगा। तो आपको बहुत सारी नेमिंग याद करनी पड़ती है। तो इनसे बचने के लिए ना जो सेकंड नेमिंग आती है यहाँ पे उसे बोला गया कार्बिनॉल nomenclature, कार्बिनॉल nomenclature. तो एक बार कार्बिनॉल nomenclature को भी देख देते हैं अभी। तो कार्बिनॉल nomenclature में ना इसने क्या बोला कि आप क्या बोलोगे, C S three O H को क्या बोलोगे जी, इसको बोल दोगे आप कार्बिनॉल, कार्बिनॉल। अगर आप इसे कार्बिनॉल बोल रहे हो ना, इसके बाद क्या करा आपने, इस कार्बिनॉल से क्या किया, एक H को हटा दिया, यानी कि C S two C S three O H. तो आप इसे क्या बोल दोगे, ये फ्रेगमेंट क्या था कार्बिनॉल, तो इसे कार्बिनॉल लिख लो, ओके। और इधर एक्स्ट्रा क्या आ गया, एक मिथाइल आ गया, तो इसे आप क्या बोल दोगे जी, मिथाइल कार्बिनॉल बोल दोगे, मिथाइल कार्बिनॉल बोल दोगे। अगर इसी तरीके से आप यहाँ पे क्या करोगे, एक एच को तुमने फर्दर किससे रिप्लेस कर दिया, फिनाइल रिंग से रिप्लेस कर दिया, या दूसरे को भी किससे रिप्लेस कर दिया, फिनाइल से, और तीसरे को भी किससे कर दिया जी, फिनाइल रिंग। पीएच का मतलब क्या है, आपने कुछ इस तरीके से यहाँ पे क्या किया है, रिप्लेसमेंट किया है। ये कार्बन, इस पे दूसरी फिनाइल रिंग कुछ इस तरीके से लगी हुई है, और तीसरी फिनाइल रिंग कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगी हुई है, ठीक है। और यहाँ पे क्या लगा दिया आपने, OH लगा दिया है, OH लगा दिया है। अब देखो इस सेंटर को हमने क्या बोला था, कार्बिनॉल बोला था, नहीं बोला था, कार्बिनॉल। अब देखो जी यहाँ पे तीन सब्स्टिट्यूएंट के इस तरीके के आ गए, फिनाइल आ गया, तो इसे आप क्या बोल दोगे, ट्राईफिनाइल ट्राइफिनाइल कार्बिनॉल। लेकिन यहाँ पे भी प्रॉब्लम क्या आती ना कि ये जो nomenclature है ये भी क्या हो जाता है, लिमिटेड हो जाता है, क्योंकि एक टाइम के बाद अगर देखो इस तरीके का यहाँ पे कुछ इस तरीके का आपका क्या होता है, यहाँ पे मिथाइल, यहाँ पे मिथाइल और यहाँ पे क्या आ गया आपका ब्यूटाइल आ गया, ठीक है। कुछ इस तरीके से C H two, C H two, C H two और क्या आ गया सी एच थ्री आ गया। कुछ इस तरीके से आपने ब्यूटेन को यूज किया। और उसके बाद इसका क्या बोलोगे आप, कार, ये तो कार्बिनॉल फ्रेगमेंट है तो डाई मिथाइल एन ब्यूटाइल, फिर से क्या आ गया एन ब्यूटाइल। इसी तरीके से अगर यहाँ पे कुछ इस तरीके का होता सी एच, यहाँ पे सी एच थ्री और यहाँ पे क्या आता सी एच टू और सी एच थ्री। तो देखो जी यहाँ पे फिर से क्या हो रहा है आपका, यहाँ पे हमें फिर से क्या सेक ब्यूटाइल यूज करना पड़ेगा। और यहाँ पे मैं मानता हूं कि मैंने एक फिनाइल ले लिया, एक मिथाइल ले लिया सी एच थ्री, तो इसे क्या बोल देंगे हम, किस तरीके का कार्बिनॉल, इसे तो आप कार्बिनॉल बोलोगे, लेकिन यहाँ पे क्या आएगा फिनाइल मिथाइल सेक ब्यूटाइल। तो फिर से वही इतने सारे कॉमन नेम हमें क्या करने पड़ेंगे, याद करने पड़ेंगे। इसका नाम तो हम यहाँ पे लिख देंगे क्या होगा, phenyl methyl sec butyl carbinol. लेकिन अगेन ये कॉमन नेमिंग का फंडा यहाँ पे क्या आता है, गेम में आ जाता है, जिसकी वजह से ये पूरा मेथड क्या हो जाता है, घटिया बन जाता है जी। ये फिर से क्या हो गया, रटने वाला मेथड हो गया आपका, इसलिए इस मेथड को भी क्या कर देते हैं भाई, रिजेक्ट करते हैं यहाँ पे। तो जो सबसे बेस्ट मेथड आता है ना लास्ट में, वो क्या होता है जी, आईयूपैक नेमिंग का होता है या आईयूपीएसी नेमिंग का होता है। यहाँ पे क्या ये बोलते हैं ना कि आपको ये याद रखना है कि वहां पे कितने कार्बन सेंटर है। अगर एक कार्बन है तो उसे आप क्या बोलते हो, मिथेन या मिथाइल, उसे क्या बोलोगे, मिथ से क्या कर दोगे आप, रिप्रेजेंट करोगे। अगर वहां पे कार्बन कितने, दो कार्बन है, तो आप उसे क्या बोलोगे, इथाइल या इथ बोलोगे जी। इथाइल से इथ, इथाइल या इथ से आप क्या करोगे, उसे रिप्रेजेंट करोगे। अगर तीन कार्बन है आपके तो उसे क्या बोलोगे आप, उसे प्रोपाइल बोल दोगे, प्रोपाइल बोल दोगे। इसी तरीके से अगर आपके चार कार्बन है उसे क्या बोल दोगे, ब्यूटाइल बोल दोगे। और उसके बाद नेम नंबरिंग के बेसिस पे क्या बोलोगे जी आप, उसे वहां पे Alcohol बोलोगे। जैसे कि हम क्या करते हैं, कॉम्प्लिकेटेड से यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, जैसे कि हमने ब्यूटेन के केस में या हमने क्या बोला, प्रोपेन के केस में हमने क्या बोला था, ये कुछ इस तरीके से आपका कुछ इस तरीके से गेम चल रहा था, C H two C H two O H. तो ये जो है ना, यहाँ पे तो हमें पता लग गया, इसे क्या बोल दोगे आप, इथाइल कार्बिनॉल बोल दोगे इस मेथड के हिसाब से, और कॉमन nomenclature के हिसाब से एन प्रोपाइल Alcohol बोल दोगे। लेकिन आईयूपीएसी क्या बोलता है ना, देखो जिस सेंटर पे आपका फंक्शनल ग्रुप आया है वहां से क्या करो, नंबरिंग स्टार्ट कर दो, वन टू थ्री, और कहां को नंबरिंग स्टार्ट करो, जहां को आपकी चेन लंबी हो रही है वहां को नंबरिंग स्टार्ट करो। तो देखो ये क्या हो गया आपका वन, देखो इसको आप क्या लिखोगे, तीन कार्बन आ गए यहाँ पे, तो तीन कार्बन का मतलब मैंने क्या बोला कि आप क्या लिखोगे यहाँ पे, प्रोपाइल प्रोपेन, प्रोपेन से रिप्रेजेंट करोगे प्रोपेन से, और प्रोपेन के बाद देखो कौन सी पोजीशन पे क्या है भाई आपका, वन, वन पोजीशन पे क्या है, Alcohol है। तो Alcohol का आप यहाँ पे पूरा Alcohol ना लिख के क्या रिप्रेजेंट करोगे, सिर्फ लास्ट का ओ एल लिखोगे, ठीक है, ओ एल लिखोगे। ओ एल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, Alcohol को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इसकी नेम क्या हो जाएगी आपकी, प्रोपेन वन ऑल हो जाएगी। क्या हो जाएगी जी, प्रोपेन वन ऑल। अगर इसी तरीके से देखिए <clears throat> यहां पे क्या है आपका C S three C H, और यहां पे क्या हो गया जी आपका फर्दर क्या हो गया, सी एस थ्री हो गया। तो आप यहाँ पे नेमिंग कैसे करोगे, नंबरिंग कैसे करोगे, वन टू थ्री। तो ये क्या हो गया आपका propane two ol. Second position पे क्या है यहाँ पे Alcohol है। अगर मैं इसी तरीके से आपके आपसे ब्यूटेन में बात करूँ ना, C S three C H two C S three, और देखो मैं यहाँ पे सीधे टर्ट ब्यूटाइल Alcohol की बात करता हूँ जी, कुछ इस तरीके से सी एस थ्री, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, नंबरिंग यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हो वन टू थ्री, और नंबरिंग यहाँ से भी वन टू। अब देखो जी यहाँ से अगर आप स्टार्ट करोगे तो आपको इधर को जाना पड़ेगा। तो देखो इसकी नेम, नो, नेमिंग कैसे करोगे आप देखो, क्योंकि यहाँ पे लॉन्गेस्ट चेन आइदर ये हो सकती है, ठीक है, जो थ्री तक जा रही है, और आइदर क्या हो सकती है, ये हो सकती है वन टू थ्री वाली। तो देखो जो लॉन्गेस्ट चेन है ना उसे आप क्या कर लो, एज इट इज यहाँ पे लिख लो प्रोपेन। तो आप इसे क्या लिखोगे, प्रोपेन। अब देखो जी इस प्रोपेन में देखो आपकी कौन सी पोजीशन पे, सेकंड पोजीशन पे क्या आ रहा है, एक मिथाइल ग्रुप आ रहा है। अगर मैं इस चेन को देखूं, इस चेन को अगर मैं देखूं तो सेकंड पोजीशन पे आपका क्या आ रहा है, सेकंड पोजीशन पे क्या आ रहा है, मिथाइल आ रहा है। तो इसे आप क्या लिखोगे, टू मिथाइल लिख दोगे। क्या लिख दोगे जी, two methyl, two methyl propane. और कौन सी पोजीशन पर Alcohol है आपका, सेकंड पोजीशन पे यहाँ पे Alcohol है, two methyl propane two ol आप इसे लिख दोगे। तो इस तरीके से कॉमन nomenclature ने ना चीजें क्या कर दीजिए, सिंप्लीफाइड कर ली। अब आप क्या करोगे, कॉमन nomenclature क्या, क्या करोगे भाई, प्रैक्टिस करोगे, और उसके अलावा मोर फोकस किस पे करोगे, iupac nomenclature पे करोगे, क्योंकि आईयूपीएसी nomenclature पे यहाँ पे चीजें क्या कर दी भाई, इस nomenclature ने यहाँ पे चीजें क्या कर दी, काफी सिंप्लीफाइड कर दी हैं। ओके, तो nomenclature को यहाँ पे फिनिश करते हैं। आप कुछ क्वेश्चन अपने मन से कीजिएगा, कोई डाउट होएगा तो आप क्या कीजिएगा जी, डाउट पोर्टल पे अपलोड कर, कर दीजिएगा। मेथड ऑफ प्रिपरेशन, अब देखो हर चीज में अगर आपको कोई भी, कोई भी टॉपिक करना है, जैसे यहाँ पे हम Alcohol कर रहे हैं तो वहां पे हमें तीन चीजें करनी होती हैं जी। कोई भी टॉपिक अगर आप कर रहे हो ना तो वहां पे हमें तीन चीजें करनी होती हैं। एक तो क्या है, उन्हें प्रिपेयर कैसे किया जाता है, तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन हम सबसे पहले देखते हैं। उसके बाद हम क्या देखते हैं, उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज देखते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टी का मतलब वहां पे बॉइलिंग पॉइंट, डाइपोल मोमेंट और मेल्टिंग पॉइंट, उनकी सॉल्युबिलिटी किस तरीके से वेरी कर रही है। और उसके अलावा हम यहाँ पे देखते हैं कि हम उन्हें क्या कर सकते हैं, उनकी केमिकल रिएक्शन करा के उन्हें क्या किसी दूसरे कंपाउंड में चेंज कर सकते हैं, यानी कि इन्हें बोला जाता है केमिकल प्रॉपर्टीज। तो हमें हर, ह, किसी भी, किसी भी टॉपिक में ये तीन चीजें क्या करनी पड़ती है भाई, स्टडी करनी होती हैं, method of preparation, physical properties and chemical properties. तो आज हम यहाँ पे फिजिकल प्रॉपर्टीज को स्टार्ट करने जा रहे हैं।
तो physical sorry method of preparation को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो मेथड ऑफ प्रिपरेशन में जो हम पहला तरीका देखेंगे ना कि हम Alcohol को कहां से प्रिपेयर कर सकते हैं, तो पहला तरीका है आप क्या कर सकते हो जी, कार्बोनिल कंपाउंड से, कार्बोनिल कंपाउंड से क्या कर सकते हो, इन्हें क्या कर सकते हो जी, इनका रिडक्शन करके, कार्बोनिल कंपाउंड्स का रिडक्शन करके आप क्या कर सकते हो, या फिर H2 की प्रेजेंस में कर लो, या आप क्या कर लो यहाँ पे मेटल हाइड्राइड मार लो। अभी मैं इन, इनको एक्सप्लेन करूंगा। आप क्या करो यहाँ पे इसका जब रिडक्शन करोगे, रिडक्शन का मतलब क्या होगा, addition of hydrogen, addition of hydrogen. अब देखो ये डबल बॉन्ड है तो आपका एक हाइड्रोजन यहाँ पे जुड़ेगा और एक हाइड्रोजन यहाँ पे जुड़ेगा, तो आपको कुछ इस तरीके का यहाँ पे फाइनल क्या होगा, प्रोडक्ट ऑब्टेन होगा। यहाँ पे एक हाइड्रोजन था और एक क्या था, ऑक्सीजन पे भी क्या आ जाएगा, हाइड्रोजन आएगा। तो कुल मिला के यहाँ पे क्या जनरेट हो गया आपका, ओ एच फंक्शनैलिटी जनरेट होगी हाइड्रोजनेशन या रिडक्शन के बाद। तो इन चीजों को आप क्या बोलोगे जी, इन्हें क्या बोलोगे, method of preparation of alcohol from आपका कार्बोनिल कंपाउंड। अब कार्बोनिल कंपाउंड से भी ना जनरेट करने के दो तरीके होते हैं। एक तो तरीका यह है कि आप उस पर क्या करो, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का क्या कर दो, अटैक करवा दो, तो वहां पे भी आपका कार्बोनिल जनरेट हो जाता है। और जो मेन तरीका है ना, जो मेन इंपॉर्टेंट तरीका है वो क्या है जी, आप इनका क्या करो, रिडक्शन करवा दो। और रिडक्शन देखो जी क्या होता है, मैंने आपसे बोला कि एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। अब देखो आप यहाँ पे एडिशन ऑफ हाइड्रोजन ना फर्दर क्या कर सकते हो जी, दो तरीके से कर सकते हो रिडक्शन। एक तो आप क्या कर सकते हो, एच टू इन क्या कर सकते हो किसी मेटल की प्रेजेंस में, जो कि निकिल, पैलेडियम या प्लेटिनम कुछ भी इस तरीके का आप क्या ले सकते हो, कैटल क्या ले सकते हो, मेटल सरफेस ले सकते हो, और उस पर क्या कर सकते हो, हाइड्रोजन गैस को पास करो, तो वहां पे क्या होगा, आपकी हाइड्रोजिनेशन होगी। तो इसे क्या बोला जाता है, कैटालिटिक हाइड्रोजिनेशन, क्योंकि ये जो मेटल होते हैं ना यहाँ पे, ये क्या करवाते हैं, सरफेस प्रोवाइड करते हैं एड्जॉर्प्शन के लिए, और ये क्या करते हैं जी, कैटालाइज करते हैं रिएक्शन को, इसलिए इन्हें क्या बोला जाता है, कैटालिटिक हाइड्रोजिनेशन बोला जाता है। तो एक रिडक्शन का मेथड यह है, और जो दूसरा रिडक्शन का मेथड है ना आपका, कि आप वहां पे क्या करो, मेटल हाइड्राइड्स को क्या करो भाई, ऐड कर दो। अब देखो मेटल हाइड्राइड यहाँ पे क्या है ना, देखो जैसे मैं अगर बात करूं L I A L H four, तो यहाँ पे एल्यूमिनियम क्या होता है जी, कुछ इस तरीके से क्या होता है, टेट्राहेड्रल फॉर्म में प्रेजेंट रहता है एच एच, और एल्यूमिनियम पे क्या आ जाएगा माइनस, क्योंकि एल्यूमिनियम की टेंडेंसी बॉन्ड फॉर्म करने की कितनी होती है, थ्री बॉन्ड फॉर्म कर सकता है न्यूट्रल फॉर्म में। फिर उसके बाद क्या होता है, एक हाइड्राइड एक्सेप्ट करके क्या बनाता है आपका L I A L H four minus, और इसको काउंटर बैलेंस कौन कर रहा होता है यहाँ पे, एल आई प्लस कर रहा होता है। तो ये क्या करते हैं जी, ये हाइड्राइड ट्रांसफर करते हैं इसके बाद, और हाइड्राइड ट्रांसफर करेंगे तो एज यहाँ से क्या जा रहा होगा, H माइनस जा रहा होगा, और H माइनस क्या करेगा आपके कार्बोनिल सेंटर पे। अब आपको पता है कि कार्बोनिल सेंटर का जो ये वाली पोजीशन होती है ना, ये क्या होती है जी, इलेक्ट्रोफिलिक होती है। क्यों इलेक्ट्रोफिलिक होती है, क्योंकि यहाँ पे क्या एक इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम अटैच है, जो कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी विड्रॉ करके अपने ऊपर डेल्टा निगेटिव करेगा, और डेल्टा निगेटिव करके इसका मतलब यहाँ पे डेल्टा निगेटिव अगर जनरेट हो रहा है तो इसको काउंटर बैलेंस करने के लिए इस पोजीशन पर पक्का ही डेल्टा पॉजिटिव जनरेट हो रहा होगा।
ओके, अब देखो अगर ये डेल्टा पॉजिटिव है और ये निगेटिव पक्का इस डेल्टा पॉजिटिव अटैक करेगा, ना कि इस डेल्टा निगेटिव पे, इतना तो आप समझ चुके हैं। अब देखो जैसे ही यहाँ पे अटैक होगा ना तो देखो कार्बन के चार बॉन्ड, वन टू थ्री फोर, ये पांचवा बॉन्ड जैसे ही अटैक करेगा तो ये पाई बॉन्ड यहाँ से जो वीकेस्ट होता है बॉन्ड होता है पाई बॉन्ड, अगर मैं सिग्मा और पाई में आपसे कंपेयर करवाऊं तो पाई बॉन्ड आपके क्या होते हैं जी, वीक होते हैं, तो ये पाई बॉन्ड यहाँ से क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा कुछ इस तरीके से, और ऑक्सीजन पे आपका निगेटिव चार्ज चला जाएगा। कुल मिला के आपको इस तरीके की यहाँ पे स्पीसीज जनरेट होती हुई दिखेगी ओ माइनस। और जब आप इसका वर्कअप करोगे, यानी कि इसे जैसे ही आपने वाटर के साथ क्या ट्रीट किया तो ये अल्कोक्साइड क्या करेगा, वाटर से क्या कर लेगा, प्रोटॉन एक्सेप्ट कर लेगा, और आपका क्या जनरेट हो रहा है यहाँ पे, Alcohol यहाँ पे आपको जनरेट होता हुआ दिखेगा। ओके, तो इन मेथड ऑफ प्रिपरेशंस को हम क्या करते हैं नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, जहां पे मैं आपको कार्बोनिल कंपाउंड्स आप किस तरीके से कर, कर सकते हो, वहां पे हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट्स का और ऑर्गेनोलिथियम रिएजेंट्स का अटैक भी देखेंगे, और उसके अलावा रिडक्शंस को भी स्टडी करेंगे। और रिडक्शन में सिर्फ कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन और मेटल हाइड्राइड के रिडक्शन को नहीं, इनके अलावा जो पॉसिबल रिडक्शन है जैसे कि बर्च रिडक्शन, या आप क्या यूज कर सकते हो यहाँ पे जो आपके बी एस थ्री टाइप के रिएजेंट होते हैं, बोरोन के जो रिएजेंट है उनको हम स्टडी करेंगे। और उसके अलावा एक नेम रिएक्शन यहाँ पे जनरेट होगी जिसको हम बोलेंगे Meerwein Ponndorf reduction, Verley Ponndorf reduction, यानी कि M P V reduction, Meerwein Ponndorf Verley reduction. और इसी का अपोजिट क्या होता है आपका, आपका ओपेनहावर ऑक्सीडेशन होता है। वो सारी चीजें मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ नेक्स्ट लेक्चर में। Till then thank you, bye bye.